विश्वकर्मा पुजा पर्वपर जार्खंड सरकार द्वारा राजपत्रित अवकाश किये जाने से हर्ष डिडियू नगर 27 दिसंबर ओल इंडिया युनाइटेड विश्वकर्मा शिल्पकार महसभा की दिन दयाल नगर स्थित कार्या लई पर संपन बेठक में जार्खंड सरकार द्वारा विश्वकर्मा पुजा पर्वकार राजपत्रित अवकाश गोशित किये जाने पर हर्ष व्यक्त किया गया तथा सरकार को समाज की ओर से धन्यवाद गनापित किया गया इनके साथ ही संगठन के विस्तार सदस्यता और भ्यान तथा सामाजिक एक जुटता है तो आगामी कार्यक्रमों से सबंधित विशय पर चर्चा की गई बेठक को संबधित करते हुए राष्ट्रिय अध्यक्ष अशक कुमार विश्वकर्मा ने उत्तर प्रदेश की योगी सरकार पर समाज के साथ गोर भैदबाव और उपेक्षा का आरोप लगाते हुए कहा मोजुद सरकार में समाज के लोगों पर सरवाधिक जूर्म उत्पड़ें और अत्याचार की गटनाय बड़ी है सरकार ने विश्वकर्मा पुजा परव के अवकाश को निरस्त करते करोड़ो विश्वकर्मा वन्शियों की आस्था और भावनाव को आहत किया है उन्होंने बताय है की सरकार की इस फैसले से समाज आondolित है तथा विश्वकर्मा पुजा परव के राजपत्रित अवकाश की मांग को लेकर लंबे समय से संघर्शर्त है सरकार ने देव शिल्पि भगवान विश्वकर्मा के जीवन चरित्र को शैशिक पाठियक्रमों की शामिल करने की गोशना करने के बाद ही उसे लागू ना करने समाज को धोखा दिया है उन्होंने कहा है कि विश्वकर्मा पुजा पर्व पोवरणिक परंपरा है और यह सभी जाती धर्म के लोगों की आस्था से जुड़ा है उन्होंने विश्वकर्मा पुजा पर्व के राजपत्रित अवकाश की सरकार से मांग की है बेठक में प्रमख रूप से श्रिकांत विश्वकर्मा डोक्टर प्रमद कुमार विश्वकर्मा नंदलाल विश्वकर्मा सुरेश विश्वकर्मा एडवोकेट अजय विश्वकर्मा मिन्टू विश्वकर्मा लोंचन विश्वकर्मा सुरेश विश्वकर्मा महेंद्रव विश्वकर्मा दीन दयाल विश्वकर्मा सहीत अनेक लोग उपस्थित थे Bureau Report, Lukasamna News